मैं तुमसे कहता हूं कि जो बुद्ध पुरुष है उसका वो जो सेतु है, जो वस्तुओं के बीच जो सेतु बना रखा है, वो टूट जाता है। इसी को मुक्ति कहते हैं, इसी को मोक्ष कहते हैं। और मुक्ति और मोक्ष का तुम सदैव सदैव चाहते वही हो। इसीलिए इतने युद्ध हुए, इतनी क्रांतियां हुई, क्योंकि सब मुक्त होना चाहते थे, सब स्वतंत्र होना चाहते थे। स्वतंत्रता सभी को प्रिय है। यदि तुम धन कमाने के पीछे भागते हो, वहां पर भी मुक्ति मुख्य है। बाहर से दिखता है धन कमाना चाहते हो, परंतु वास्तव में तुम्हारी तलाश धन की तलाश नहीं है, मुक्ति की तलाश है, मोक्ष की तलाश है। कैसे? तुम चाहते हो धन कमाना, क्यों कमाना चाहते हो? क्योंकि जो तुम्हारी इच्छित वस्तुएं हैं, तुम चाहते हो ये घड़ी तुम खरीदो, तुम चाहते हो ये तुम कार खरीदो, ऐसा तुम मकान खरीदो, लेकिन तुम्हारे पास रुपया पैसा नहीं है तो तुम बंधे हो, इतना मेरे पास नहीं। यदि तुम्हारे पास बहुत होगा तो तुम्हें मुक्ति महसूस होगी, तुम्हें महसूस होगा कि अब तुम जो करना चाहो कर सकते हो। वो बात अलग है कि इतना सब होने के बाद तुम रिक्त महसूस फिर भी करोगे, क्योंकि वो अंदर से मुक्ति नहीं है, भौतिक जगत की मुक्ति है। लेकिन ऐसा नहीं है कि यह महत्वपूर्ण नहीं है, यह भी महत्वपूर्ण है। इसीलिए तुम देखोगे कि ज्यादातर जो मुक्त पुरुष हुए हैं, जिनके पास धन संपदा थी, जो कहीं के राजा थे, महाराजा थे, क्योंकि उन्हें पता है यहाँ तक वो पहुंच चुके, अब सब व्यर्थ है, अब अंदर की ही उड़ान है। एक गरीब की उड़ान रुपए पैसे तक रहती है, एक रोगी की उड़ान स्वास्थ्य तक रहती है, लेकिन जिसे सब मिल गया उसे शांति जब मिलती है तो उस शांति को वो चाहता है कि मैं अपने आप को जान लूं, तो वो अशांत होता है। हम कहते हैं भूखे को चांद भी रोटी दिखती है, चांद की खूबसूरती को नहीं देख सकता क्योंकि वो भूखा है। तो रुपया भी चाहिए है, ऐसा नहीं है कि वो व्यर्थ है, लेकिन जब तुम्हारे पास होगा तब तुम कहोगे कि व्यर्थ है। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि ये चीज तुम उसके बिना नहीं जान सकते, उसके बिना भी जान सकते हो। कबीर ने जानी, रैदास ने जानी, दादू ने जानी, बहुत सारे ऐसे उदाहरण हैं जिन्होंने जानी, ना होते हुए भी जानी, लेकिन वो कठिन है। आग में हाथ देते हो हाथ जलता है तो तुम्हें पता है आग में हाथ डालने से हाथ जलता है, लेकिन दूसरे का हाथ जलता हुआ देख करके समझना बड़ा कठिन है कि कैसे जलता है। ठीक वैसे ही बाह्य जो है वो कई बार हमें प्रभावित करता है। जब तुम्हारा प्रयास सतत है, सघन है, तुम प्रयास में रत हो, तब भी बाह्य जो जगत है उसमें तुम कई बार तुम अपनी कामनाओं में अटक जाते हो। और जब कामना होती है तो बुद्धि नहीं होती है, बुद्धि उस कामना के साथ नष्ट हो जाती है।
क्योंकि तुम वहां होते ही नहीं। मुझे याद आता है भर्तृहरि एक राजा थे, महान राजा थे, जिन्हें वैराग्य हुआ। भर्तृहरि ने देख लिया कि ये जो सारा संसार है ये व्यर्थ है, और उन्होंने उस संसार को त्यागने के लिए जंगल में चले गए, त्याग कर दिया। त्याग इस अर्थ में किया कि उन्होंने सब जान लिया था। ये कोई सैद्धांतिक बात नहीं है कि त्याग कर देना चाहिए, संसार को छोड़ देना चाहिए, कि तुम्हें कोई सिखा रहा है कि संसार छोड़ दो। त्याग किया क्योंकि देख लिया, जान लिया कि व्यर्थ है, छोड़ करके जंगल में चले गए। भर्तृहरि जंगल में पेड़ के नीचे बैठे हुए थे। सुबह सूर्य उगता था, पेड़ के सामने से ही एक पगडंडी जाती थी। भर्तृहरि ने देखा जब सूर्य का प्रकाश रास्ते पर जाती उस पगडंडी पर पड़ा तो एक बहुत बड़ा हीरा जोर से चमकने लगा, उसकी किरणें उससे टकराकर वापस आने लगी। अब भर्तृहरि को ये देख करके मन में कामना जगी, क्योंकि भर्तृहरि ने भी वैसा हीरा कभी नहीं देखा था। वे उस हीरे को ले लेना चाहते थे। वे बैठे वहीं साधना में रहे, आंखें खुली है, शरीर वहीं है, साधना में बैठा हुआ आदमी मालूम पड़ता है, लेकिन मन जा चुका है उस हीरे के पीछे। मन पहुंच गया है, उस हीरे को उठा लेना चाहता है। वो उठने को थे, शरीर हिलने को था, तभी उन्होंने देखा कि दो घुड़सवार वहां पर अपना घोड़ा लेकर के आते हैं और दोनों ने दावा किया कि हीरा उन्होंने पहले देखा। ऐसा कहकर दोनों ने तलवारें निकाली, क्योंकि निर्णय का कोई और उपाय ही नहीं था कि किसने पहले देखा। दोनों ने तलवारें निकाली, दोनों आपस में लड़ने लगे निर्णय करने के लिए। दोनों ने एक दूसरे में तलवार घोंप दी और वहीं गिर गए। भर्तृहरि ने जब ये देखा तो जोर से हंसे और हंस करके अपनी आंखें बंद कर ली। हीरा इतना मूल्यवान हो गया कि जान भी महत्वपूर्ण नहीं रही, जीवन भी महत्वपूर्ण नहीं रहा कामना के आगे। जब कामना होती है तो तुम नहीं होते हो, तुम होते हो तो कामना नहीं होती। भर्तृहरि भी कुछ क्षण के लिए अपनी तपस्या से विमुख हुए, लेकिन ये जब देखा तो देख करके अपनी हंसते हुए अपनी आंखें बंद कर ली। सदियों से लोग अपनी ध्यान करते वक्त आंखें बंद करते आए हैं। आंखें बंद करने का कुल मतलब इतना ही है कि अब उन्हें बाह्य में कोई रुचि नहीं है। इसलिए तुम बुद्ध की प्रतिमा देखते हो, महावीर की देखते हो, तो तुम देखोगे कि उनकी आंखें बंद हैं, ध्यान मग्न है। इसका कुल मतलब इतना ही है कि अब बाह्य में उनकी रुचि नहीं है। वे तो बाह्य को अब देखने लायक भी नहीं मानते, इतना भी मूल्य नहीं बाहर का कि वो देखने लायक हो, इसलिए आंखें बंद कर ली। भर्तृहरि जब ये देखते हैं तो देख करके अपनी आंखें बंद कर लेते हैं।
और अपने आप में स्थित हो जाते हैं। मैंने तुमसे कहा, वस्तुओं और विषयों का गुण धर्म ज्ञानी और अज्ञानी के लिए समान ही होता है। ज्ञानी की महानता है कि वह उन वस्तुओं में, विषयों में नहीं खोता, आत्मगत भाव में बना रहता है।